Hello everyone, welcome back to my channel fun with Kanchan. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, चक्कर बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। आप देख ही रहे हो, कॉलर बेल्ट लगा के मैं आ, काम कर रही हूँ। मेरी भी थोड़ी लापरवाही हो जाती है, मुझे रेगुलर यूज़ करना होता है ये कॉलर बेल्ट, लेकिन मैं जब थोड़ा बेटर फील करती हूँ तो उतार के रख देती हूँ और नतीजा ये रहता है कि वापस से चक्कर शुरू हो जाते हैं और मुझे वापस से ये बेल्ट अपने गले में पहनना पड़ता है। पता नहीं इसे पीछा कब छूटेगा मेरा।
उठ पानी में पी बेटा। पानी वानी पियो।
आज स्कूल की छुट्टी है तो आरुष भी एकदम आराम से बैठा हुआ है, उठ चुका है, सोकर तो उठ ही गया है, बेड पे ही बैठे बैठे सो रहा था। तो मैंने कहा कि अब जब उठ गए हो तो जाके अपना फ्रेश हो जाओ, सुबह का जो तुम्हारा काम होता है वो कर लो। तो मेरे कहने पे वो उठ के चला गया। उसके बाद आज छुट्टी है तो मैं थोड़ा क्लीनिंग पे ज़्यादा ध्यान देती हूँ। तो वैसे तो तबीयत ख़राब है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि चलो सोफ़े की थोड़ी सी सफाई कर दूँ। रोज़ तो साफ़ सफाई होती है, लेकिन पीछे का जो एरिया होता है ना, वो वहाँ आपका हाथ रोज़ नहीं पहुँचता है। तो वहाँ वो पीछे से थोड़ा साफ़ करने के लिए जालें थोड़ी हो गई थी, तो वो सब साफ़ करने के लिए मैंने सोफ़े को पूरा हटवा दिया वहाँ से। जैसे हटाने वाली मैं खुद थी, लेकिन काजल आई थी मैं मेरी तबीयत जानने के लिए, तो उसने देखा तो मेरी हेल्प करवा दी, कहा कि तुम छोड़ो मैं करवा देती हूँ बाहर। और वैसे भी जब भी मैं कोई बहुत ज़्यादा हेवी चीज़ उठाने की कोशिश करती हूँ तो ना ही मुझे सुशील जी उठाने देते हैं, ना ही मेरी कोई बहनें उठाने देती हैं, कोई नहीं। बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है ये लोग, मेरे जो अपने हैं ना बहुत प्यारे हैं, मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। तो मेरा क्या है ना कि अगर मैं कोई हैवी चीज़ उठाऊँ तो मुझी को वो प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है, प्रॉब्लम मेरी शुरू हो जाती है। मेरा थोड़ा दोस्तों शरीर है, अब आप लोग सोचेंगे कि क्या है, एक सोफ़ा उठाने में क्या प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन नहीं, जिसका शरीर <laughs> जैसा है ना वही जानता है। पाँच छः ऑपरेशन होने के बाद शरीर में नेचुरल ताकत नहीं रह जाती है, ख़त्म हो जाती है या कम हो जाती है वो चीज़। तो मेरे साथ ऐसा ही है कुछ। तो मैं भी जो अपना घर संभालती हूँ, गृहस्थी संभालती हूँ, वो कैसे संभालती हूँ ये बस मैं ही जानती हूँ। और लेकिन जो भी है, मेरे जो अपने हैं वो मेरा बहुत ज़्यादा साथ देते हैं, ताने नहीं मारते हैं कि हाँ यार तुम तो रोज़ बीमारी रहती हो। ऐसा लफ्ज़ मैंने आज तक किसी के मुंह से नहीं सुना है। वरना कई अपने ऐसे भी हैं ना कि वो आपको सुनाने में पीछे नहीं रह, रहेंगे, करेंगे, आपकी हेल्प करेंगे, लेकिन आपको चार बातें सुनाने के बाद करेंगे। लेकिन ऐसा मेरे साथ नहीं है। इसके लिए I feel so lucky for that कि मेरे मेरा परिवार ऐसा है। और फिर ये बातें तो होती रहेंगी। यहाँ पे मैंने सफाई कर दी थोड़ी सी। वैसे रोज़ सफाई करने का ये प्लस पॉइंट होता है ना कि जब आप डीप क्लीनिंग कहीं से करने जा रहे हो तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। जैसे अभी मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं लगी, नीचे से पूरी तरह से दीवार वगैरह सब कुछ साफ़ था क्योंकि रोज़ सफाई हो रही है वहाँ पे, तो ज़्यादा कुछ नहीं था। गद्दों को मैंने धूप में डाल दिया, सोफ़े के जो छः गद्दे थे उन्हें मैंने धूप में डाल दिया। सनलाइट लगने से क्या होता है ना कि जो बैक्टीरिया होते हैं धूल गंदगी की वजह से, वो सारा कुछ मर जाता है, हट जाता है, तो बैक्टीरिया फ्री हो जाता है वो चीज़, तो थोड़ा धूप में डाल देना चाहिए। और गद्दे, तकिए, पिलो कवर्स, कुशन जो भी हैं वो समय समय पे हमें थोड़ा धूप दिखाना भी चाहिए। और फिर मैं वापस यहाँ आ गई हूँ, आंगन की सफाई कर, कर चुकी हूँ मैं। अब बारी है रंगोली बनाने की। तो रंगोली बनाने के बाद अब मैं किचन में आ गई हूँ और आज बनाऊँगी कटहल की सब्ज़ी। वैसे दोस्तों रंगोली मेरी कुछ खास नहीं बनी है ना आज, <laughs> तबीयत ठीक ना होने की वजह से ये सब है। और ये जो बेल्ट में डालती हूँ ना गले में, तो सही से नीचे की तरफ झुकना बहुत मुश्किल होता है। तो जैसे तैसे जो भी मुझसे बना मैंने कर दिया। अब मैं कटहल को धो के थोड़ा सा उसको एक दो सीटी लगवाऊँगी आलू के साथ। और उससे पहले मैंने ऑयल डाला ताकि ये जो कटहल है वो कुकर में ऐसे चिपके ना। वो तो पहले से ही चिपचिपा होता है, वाइट कलर का जो आता है ना उसमें से दूध निकलता है, उसके वजह से वो चिपचिपा होता है ऑलरेडी। इसलिए कुकर में जब तेल हल्का सा डाल के और तब उसको बॉईल किया जाए तो कुकर में वो चिपकता नहीं है, वरना एक गोंद की तरह उसमें चिपक चिप चिपकू सा हो जाता है वो चीज़। तो इससे बचने के लिए आप तेल यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने वही चीज़ किया यहाँ पे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे सुशील जी से कुछ बातें भी कर रही हूँ, पलट पलट के ऐसे बातें करने में मुझे काफ़ी दिक्कत सी होती है, इसलिए मेरा चेहरा ऐसे बना हुआ है अजीब सा। तो दर्द होता है गाइस, बहुत ज़्यादा दर्द में हूँ, उसके बावजूद मैं इतना सारा काम कर रही हूँ, वही बहुत। दूसरा जन कोई होता ना तो सीधे बेड पकड़ लेता। जितने मुझे चक्कर आते हैं ना वो वो चीज़ किसी से जल्दी बर्दाश्त नहीं होगी। मुझे बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं, फिर भी मैं अपना कोई काम छोड़ती नहीं हूँ, सब में लगी रहती हूँ कि मेरा तो रोज़ का है, तो मैं कितने दिनों तक बेड पकड़ी रहूँगी। तो मैं लगी रहती हूँ अपने कामों में, एक्सरसाइज वगैरह सब कुछ करती हूँ। और ये रात के कपड़े हैं, उनको अब जगह पे उठा के रख रही हूँ मैं। रात में जब फोल्ड किए थे तो वहीं पे सोफ़े पे ही मैंने छोड़ दिए थे, अब जाके उनको उनकी जगह पे लगा रही हूँ। कटहल की सब्ज़ी दोस्तों सभी को पसंद है, लगभग सभी पसंद करते हैं इसको। जो वेज वेजिटेरियन है या नॉन वेजिटेरियन सबको पसंद आता है। वेजिटेरियन लोगों का तो ये चिकन भी माना जाता है <laughs> कि ये चिकन के तौर पे है, लेकिन मेरे घर में भी ये सबको पसंद है। सबसे ज़्यादा आरुष को, आरुष को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। वो अलग से कटहल लेके उसको एकदम रखेगा, लास्ट में सारा खाना ख़त्म करने के बाद वो लास्ट में कटहल को खाता है। तो ये काम ना मैं भी बचपन में किया करती थी। आप लोगों में से किस किस को कटहल की सब्ज़ी पसंद है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वैसे आज मैं इसको पूरी तरह से सूखा एकदम बनाने वाली हूँ, जो सूखी सब्ज़ी होती है, वैसे कोई ग्रेवी नहीं, मतलब वैसे कटहल की सब्ज़ी ग्रेवी के साथ ही बनती है, लेकिन मैं, मैं आज इसको एकदम सूखा सूखा बनाने वाली हूँ।
डॉक्टर ने वैसे मुझे कहा था कि एक बार भी अपने बेल्ट को उतारना मत, जितना भी काम है इसे पहन के ही करना। लेकिन बहुत कुछ ऐसा काम होता है ना कि आपको स्ट्रेट एकदम नीचे देखना होता है, तो नहीं कर नहीं हो पाता है वो चीज़। जैसे अभी लहसुन कूटने के टाइम में मैंने उतारा था, फिर वापस से मैंने पहन लिया। और आप आगे देखोगे रोटी बनाते टाइम भी मैं उतारूँगी, तो थोड़ी थोड़ी देर के लिए कुछ कुछ कामों में मैंने उतारा ज़रूर है, लेकिन वापस से मैंने इसे पहन लिया है। गर्दन की नस जो दब जाती है ना, उसको ठीक करने का ये एकमात्र तरीका है। और दूसरा तरीका है एक्सरसाइज। वैसे मैं दोनों ही करती हूँ और दोनों में से सबसे आसान तरीका है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज आप कर लोगे दोस्तों, उससे आपका सेहत भी अच्छा रहता है। लेकिन ये जो बेल्ट पहन के काम करना पड़ता है ना, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है इसको करना, बाप रे। तो दोस्तों यहाँ अब मैं रोटी बनाने जा रही हूँ और अभी भी मैं अपने अपना जो कॉलर बेल्ट है उसको उतार के रखूँगी, क्योंकि मुझसे नहीं बनती है रोटी। मैं बहुत कोशिश करती हूँ उसको पहन के बनाने की, लेकिन मुझसे होता नहीं है। और जबकि रोटी बनाते वक्त ना मेरा हाथ बहुत ज़्यादा यूज़ होगा, नेचुरली आप सभी जानते हैं हाथ का ही इसमें काम है। फिर भी मैं, और जब आप हाथ का यूज़ करोगे तभी ये बेल्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन इस वक्त मैं नहीं कर पाती हूँ। और दोस्तों एक बात और मैं बताना चाहती हूँ कि इस व्लॉग का आगे का पार्ट मैं दूसरे व्लॉग में लेकर आ रही हूँ। ये व्लॉग मैं यहीं तक रखूँगी, इसके आगे मैं दिखाने के लिए मैं दूसरा पार्ट लेकर आ रही हूँ। दूसरा पार्ट लाने का भी कोई रीज़न है, वो भी मैं दूसरे पार्ट में ही बताऊँगी। तो दूसरा पार्ट आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, हो सके तो नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, अपने परिवार का भी। मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।